क्या बिक बॉस OTT 3 में शिवानी कुमारी बाहर हो जाएंगी विल ये सवाल बड़ा है और ये सवाल इस हफते उठ रहा है सवाल उठने की वज़ा है क्योंकि नॉमिनेशन में जो लोग हैं वो हैं लफ काटारिया विशाल पांडे शिवानी अब विशाल पांडे को लेकर एक स्क्रीनशॉट वारेल हुआ जिसमें कहा गया कि विशाल बाहर हो सकते हैं उनके फैंस अब पीछे पड़े हैं कि भाई क्यों अजरूरत है इस तरह से आपने पहले कह दिया अब इसके बाद कई कॉंट्रवर्सी हो गई है एक तरह विशाल क कि फैंस लगे पड़ें कि आपने पहले ही कह दिया अगर आब आब बाहर करोगे तो इसका मतलब शो स्क्रिप्टिड है उदर बिग बॉस OTT3 में एक्षिन को लेकर चर्चाएं बड़ी तीस है क्या तीनों बच जाएंगे या तीनों में से कोई चला जाएगा निशाल चाहते जिस कंटेस्टें गहरवाले चाहते हो बाहर हो जाएं वो शिवानी कुमारी है मतलब वोटर के आधार पर तो अलग कहानी है लेकिन घरवालों के साब सीषिवाणी को बाहर किया सकता अब श Neverkin वो गने सबसे जाधा वोट बाहर से मिले उन्हें यूपी बिहार समेट देश रितमाम इलाकों से काफी लोग पसंद कर रहे हैं लेकिन जब बिग बॉस नहीं कर गए सभी कंटेस्टेंट को कंफिशन रूम में बुलाया और पूछा की तीनों नॉमिनेटेट कंटेस्टेंट में घर से बाहर किसे करोगे और वहाँ पर जब लोगों ने डाला तब शिवानी को घर के अंदर में सबसारा वोट में लिए साइकेतन रणवीर शौरी ने लवकेश का टारिया का नाम लिखा बाहर करने के लिए अर्मान मलिक, करतिका मलिक ने विशाल पंडे को घर से बेघर करने के लिए वोट डाला सना मकबूल नेजी ने शिवानी को वोट दिया सना के लिए मामला मुश्किल इसलिए था क्योंकि तीनों दोस्त थे सना के पास आप्शन में विशाल, लवकेश थे इन तीनों में से किसी एक को एवेट करने के लिए वोट करना था, ऐसे में शिवानी को एवेट करने के लिए वोट डाला, नेजी, लवकेश, विशाल ने भी शिवानी के लिए वोट डाला, इस तरह शिवानी के हिस्से में चार वोट गए और उन पर एवेक्शन की तलवार स शिवानी का है, audience दौरा voting के आधार बहार होगा, घर वालों के साब से बहार होगा. यह भड़ा interesting होने वाला है, क्यों जाएगा, क्यों रहेगा, क्यों सेव होगा, क्यों बजग जाएगा, क्यों चला जाएगा. शिवानी एक गाउं देहाद से आने वाली लड़की जो सोशल मीडिया इंफ्लेंसर बनी यूपी के और एया जिले के अर्यारी गाउं की रहने वाली है और गाउं में ही उन्होंने अपने शुरुवात की कि यह जी देखिये हमारी भैसिया है यह जी देखिये यह है और फिर उनके उस अंदास को उनके उस ओरिजिनल पने को लोगों ने पसंद करना शुरू किया अपने गाउं में रहकर उन्होंने नाम कमाया फिर अलग-अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर वाइरल होने लगी इंस्टाग्राम पर उनके चार मिलियन फॉल्वर है यूट्यूब पर भी उनके ढाई मिलियन सब्सक्राइबर है उनके ब्लॉक्स काफी लोग देखते हैं कई पर तो लाखो लाखो व्यूज है हलाकि एक जमाने में शिवानी बड़ी गरीब रही थी का जाता है कि एक जमाने में चपल खरीदने के पैसे नहीं थे शुरुआत में टिक टॉक वीडियो से शुरुआत की थी और फिर धीरे टिक टॉक पर टॉंट पढ़ने लगे घर पडोस लोगों ने पागल बोला काफी चीज़े रही बहुत सारी चीज़े रही लेकिन आप सोशल मीडिया पे इनका जलबा है इनकी मम्मी भी इनके गर्व से हैं और इनसे मिलने काफी लोग जाते हैं अक्टर राशपाल यादो की बेटी भी गई थी जिसको इनने बाद में यूट्यूब पर शेयर किया था दीरे दीरे नाम दंदा सब इन्होंने बना लिया है और अपना इनका बढ़िया चल रहा है हिसाब किताब लेकिन आप बिग बॉस में जब यह हैं और देश भर से इनने समर्थन मिल रहा है क्योंकि काफी लोग इनने सपोर्ट करते हैं अगर आप इन्स्टाग्राम पर या कहीं और देखेंगे तो शिवानी के सपोर्ट में काफी लोग आते हैं और कहते हैं टॉप फाइप में रह सकती हैं और अगर उन्हें मौका मिला तो अच्छा करेंगी जबर्दस उनके फैंस भी काफी लॉयल है पर फिर वही कहानी कि तीन में से कोई एक जाएगा लवकेश कटारिया विशाल पांडे या शिवानी आप कोमेंट सेक्शन उता दिए